Hello friend, welcome to our channel. आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे hero vida one electric scooter के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं इस स्कूटर की खासियत के बारे में। देश में तेजी से बढ़ते electric scooter की डिमांड के बीच आज शुक्रवार को हीरो मोटोकॉर्प ने भी अपना पहला e scooter Vida V one launch कर दिया है। Vida V one electric scooter दो वेरिएंट we one plus और we one pro में उपलब्ध होगा। इसमें प्लस वेरिएंट के लिए 143 किलोमीटर और प्रो मॉडल के लिए 165 किलोमीटर की ज्वाइंट रेंज के साथ डुअल रिमूवेबल बैटरी मिलती है। कंपनी ने कहा है कि दोनों मॉडल की टॉप स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा है। V one plus three point four second में 0 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार पकड़ सकती है, जबकि प्रो मॉडल 3.2 सेकंड में इसे हासिल कर लेता है। जयपुर में इस ई स्कूटर के लॉन्च के मौके पर कंपनी के चेयरमैन पवन मुंजाल ने कहा कि हम इस प्रोडक्ट को पहले ही लॉन्च करना चाहते थे, लेकिन हम इसे बेहतर बनाकर लाना चाहते थे। फीचर्स की बात करें तो वीडा वन में एलईडी, एल्यूमिनियम, सात इंच का TFT touch screen display, ride mode, eco ride, sport और custom, cruise control, two way throttle, keyless control और स्मार्टफोन कनेक्टिविटी दिए गए हैं। इसमें split seat setup, telescopic front forks, single rear shock और सिंगल डिस्क ब्रेक सेटअप मिलता है। कुल मिलाकर स्कूटर काफी स्टाइलिश दिख रहा है। वीडा वी वन प्लस की कीमत एक लाख पैंतालीस हजार रुपये से एक लाख उनचास हजार रुपये तक होगी। Hero Vida V one electric scooter के लिए 16 से 18 महीना के बीच लीज विकल्प और बाई बैक ऑफर भी दे रही है। इसे सबसे पहले नई दिल्ली, जयपुर और बेंगलोर में लॉन्च किया जाएगा। इस electric scooter की डिलीवरी दिसंबर के दूसरे हफ्ते से शुरू होगी। हीरो मोटोकॉर्प का नया electric two wheeler Vida V one Ola S one pro Ather four hundred fifty X generation three Bajaj Chetak और T V S I cube को टक्कर देगा। हालांकि इसकी कीमत दूसरी स्कूटर की अपेक्षा कस्टमर को ज़्यादा लग सकती है, क्योंकि दूसरी कंपनियां सस्ता electric scooter लाने पर जोर दे रही है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करें तथा इस चैनल में बने रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.